hello friends, आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ बहुत ही अमेजिंग होम रेमेडी जिसके इस्तेमाल से आपके बालों का झड़ना रुकेगा, साथ ही आप अपने बालों को कई गुना तेज़ी से बढ़ा सकते हैं। इस ऑयल को बनाना बहुत ही आसान है, कम समय में इस ऑयल को बना सकते हैं। फ्रेंड्स, ये हंड्रेड परसेंट वर्क करता है, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो फ्रेंड्स, हर किसी की चाहत होती है कि उसके बाल लंबे, घने व खूबसूरत हों। बालों का लंबा होना ही नहीं बल्कि बालों में वॉल्यूम होना भी ज़रूरी होता है। तो आज जो मैं आपसे हेयर ऑयल शेयर कर रही हूँ, इससे आपके बालों में वॉल्यूम आएगा, जिससे आपके बाल बहुत ही घने और खूबसूरत हो जाएंगे। अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ रहे हैं, आपके बाल बहुत ही रूखे और बेजान हो गए हैं, बालों की नमी खो सी गई है, बाल फ्रेंड्स ज़्यादा झड़ते झड़ते बालों की जड़ कमज़ोर हो जाती है और इससे गंजेपन का शिकायत होने लगता है। कम उम्र में ही बाल सफ़ेद होने लगते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके बालों में बहुत ही ज़्यादा डैंड्रफ की समस्या है और वो ख़त्म नहीं हो रही है तो इस ऑयल से डैंड्रफ भी जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। बाल झड़ने के कई सारे कारण होते हैं, जैसे केमिकल वाले शैम्पू का यूज करना, गलत खान पान, गलत लाइफस्टाइल, इस सब से बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ते हैं। आप अपने खाने में ज़्यादा से ज़्यादा हरे पत्तेदार वाली साग सब्जी और सीजनेबल फल को ज़रूर से शामिल करें। आप अपने खाने में मछली, अंडा इसे भी शामिल करें। इसमें ऐसे विटामिन्स होते हैं जो हमारे बालों को हेल्दी बनाते हैं। और आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। फ्रेंड्स, पानी की कमी से हमारे बालों की नमी खो जाती है, जिससे हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा ड्राई हो जाते हैं। ये ऑयल फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। इसे आप अपने धुले हुए बालों में ही लगाएं। लगाने के बाद पाँच मिनट ज़रूर मसाज करें, जिससे ब्लड सर्कुलेशन तेज होता है और ये ऑयल बालों की जड़ों में जाता है, जिससे कि बालों की ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से होती है और बाल झड़ने बंद होते हैं। आप इसे ओवरनाइट रखें और सुबह किसी हर्बल शैम्पू से, कोई माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को वॉश करें। इस ऑयल को आप वीक में तीन दिन लगाएं और इसके लगातार यूज़ से आप देखेंगे कि इसके चमत्कारिक फ़ायदे को देख करके आप दंग रह जाएंगे। बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, हंड्रेड परसेंट वर्क करता है। तो चलिए देख लेते हैं इस ऑयल को कैसे बनाना है। तो हाय एवरीवन, मैं हूँ लक्ष्मी, मेरे चैनल पर आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर video acchi Lage तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और mere channel पर नए हैं तो mere channel को subscribe करना ना भूलें। फ्रेंड्स, मैं नई और इजी कुकिंग वीडियो लेकर के आती हूँ, तो आप mere channel को ज़रूर subscribe कर लें और बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप देख पाएँ। तो चलिए इस ऑयल को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए आपको लेना है मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों का तेल। ये वही सरसों का तेल है जिसे हम खाना बनाने में यूज करते हैं। ये हमारी सेहत के लिए तो अच्छा होता ही है, साथ ही हमारे बालों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। सरसों के तेल में फैटी एसिड, ओमेगा थ्री और एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं जो हमारे बालों को हेल्दी बनाने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। सरसों के तेल में जिंक पाया जाता है।
जो हमारे बालों की झड़ने की समस्या को ख़त्म करता है। पुराने समय से ही सरसों ऑयल का यूज किया जाता था हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाने के लिए, तो ये बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है हमारे बालों के लिए। दूसरा आपको लेना है कलौंजी, जिसे हम मंगरेल भी कहते हैं। ये हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। कलौंजी हमारे बालों को झड़ने से रोकता है, साथ ही हमारे बालों को कई गुना तेज़ी से बढ़ाता है। अगर फ्रेंड्स आपको गंजेपन की शिकायत हो रही है तो कलौंजी नए बाल उगाने में भी बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है। इस ऑयल को बॉयज़ या फिर गर्ल कोई भी लगा सकता है, दोनों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। फ्रेंड्स कलौंजी में प्राकृतिक मॉइस्चर होता है और ये हमारे बालों को नमी प्रदान करता है। तो देखिए एक मिक्सी का जार लेंगे और इसमें दो चम्मच हम कलौंजी को डाल देंगे। और ये फ्रेंड्स निर्भर करता है कि आप कितना ऑयल बना रहे हैं, आपके बालों की लेंथ कितनी है। तो अगर जिसके लंबे बाल हैं तो वो यहाँ पे दो चम्मच कलौंजी का यूज कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने इसका पाउडर बना लिया है, बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं है, हल्का दानेदार ही है। तो इस तरह से ही आपको इसको ग्राइंड कर लेना है। देख सकते हैं बहुत ज़्यादा पाउडर मैंने इसको नहीं किया है। तो अब हम
इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे।
और ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, ये नेचुरल डाई का भी काम करता है। अगर आप इसे अपने बालों में लगाते हैं तो आपके बाल काले भी हो जाएंगे, अगर सफ़ेद बाल हैं तो वो काले भी हो जाएंगे। तो मैंने इसको बाउल में निकाल दिया है। तो अब हम इसे साइड में रख देंगे। और दूसरी चीज़ आपको लेनी है यहाँ पर मेथी, जिसे हम फेनुग्रीक सीड भी कहते हैं। फ्रेंड्स ये हम सभी के घर के किचन में अवेलेबल होता है और ये हमारे बालों के लिए, हमारे स्किन के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। इसमें गुणों का खजाना होता है। मेथी हमारे बालों की जड़ों को मजबूत करता है, उसे झड़ने से रोकता है और इसकी ग्रोथ बढ़ाने में काफ़ी हेल्प करता है।
बालों को मुलायम व सिल्की भी बनाता है।
तो यहाँ आपको मिक्सी का जार ले लेना है। मैंने वही वाला मिक्सी का जार लिया है और इसमें हम डालेंगे तीन चम्मच मेथी दाना। और यहाँ पर मैं ऑयल को स्टोर करके रखने वाली हूँ, मैं ज़्यादा ही ऑयल बना रही हूँ, इस वजह से मैं यहाँ पे तीन चम्मच डाल रही हूँ। आप कम भी बना सकते हैं। इसको ग्राइंड कर लेंगे और इसे बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं करना है। तो देख सकते हैं मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है और मैं भी चम्मच में उठा करके आपको दिखाती हूँ। देख सकते हैं ये बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं है, आधा दाना ही आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इस तरह से ही आपको ग्राइंड कर लेना है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं।
तो
मैंने इसको देखिए बाउल में निकाल लिया है और बहुत ही अच्छा देखिए मेथी पाउडर बनकर के तैयार हो चुका है। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पर लेना है आपको मस्टर्ड ऑयल और यहाँ पे मैंने आधी कटोरी मस्टर्ड ऑयल लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ कोकोनट ऑयल। तो hundred percent pure coconut oil है।
मैंने पैरासूट का लिया है, आप कोई भी कंपनी का ले सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मस्टर्ड ऑयल सूट नहीं करता है, आपको चिपचिपापन महसूस होता है, तो आप मस्टर्ड ऑयल को स्किप कर सकते हैं। आप इसके जगह पर चाहे तो कैस्टर ऑयल भी डाल सकते हैं। इससे भी बालों की ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से होती है, साथ ही बालों का झड़ना भी बंद हो जाता है। तो देखिए, इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अगर फ्रेंड्स आप सरसों का ऑयल लेते हैं तो इससे आपके बालों की जो भी समस्या है वो बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाती है। तो अगर दोनों ही ऑयल आप मिला करके करते हैं तो इससे बहुत ही कम आपके बालों में चिपचिपापन होगा। और कोकोनट ऑयल बालों को बहुत ही तेज़ी से बढ़ाने में काफ़ी हेल्प करता है, बालों की जड़ों को भी ये मजबूत करता है। इसको मैंने देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद गैस पे आपको एक कढ़ाई में पानी चढ़ा देना है। उसके बाद फ्रेंड्स लेना है आपको कोई भी शीशे की अगर इस तरह से कटोरी है तो वो ले सकते हैं। हम इसको डबल बॉइलिंग के प्रोसेस में ही पकाना है। तो इसके जगह आप चाहें तो स्टील का कोई पतीला है तो वो भी ले सकते हैं या फिर कटोरी भी ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पे स्टील का पतीला ही, तो देखिए गैस का फ्लेम मैंने हाई कर दिया है और इस पतीले में हम ऑयल को डाल देंगे। इस ऑयल को डायरेक्ट हीट पर नहीं पकाना है, इसे डबल बॉइलिंग प्रोसेस से ही पकाना है। अब हम इसमें डाल देंगे कलौंजी, जो हम पाउडर बना करके तैयार किए हैं वो इसमें डाल करके इसको चम्मच से अच्छे से मिक्स कर दें। और फ्रेंड्स जैसे ही पानी में उबाल आएगा तो गैस का फ्लेम लो कर दें। लो फ्लेम पे ही कुछ देर के लिए पकने दें। और देखिए इसमें मिक्स करते ही आप ऑयल का कलर देख सकते हैं चेंज होना शुरू हो जाएगा। ये देखिए धीरे धीरे ऑयल का कलर चेंज हो रहा है। तो गैस का फ्लेम मैंने लो टू मीडियम पर रखा है और मीडियम फ्लेम में ही हम पकाएंगे। अब हम इसमें डालेंगे मेथी दाना। मेथी का पाउडर जो तैयार करके रखा है वो डाल देंगे और इसको चम्मच से मिक्स कर देंगे। तो इस ऑयल को फ्रेंड्स हमें 10 मिनट के लिए पकाना है और लो टू मीडियम फ्लेम में ही आपको इस ऑयल को पकाना है। तो फ्लेम को मीडियम कर दें और इसे पकने दें। आप इस ऑयल को चाहें तो धूप में भी पका सकते हैं। आप इसी तरह से कलौंजी और फिर मेथी का पाउडर बना लें और ऑयल में डाल करके धूप में आप 10 से 12 दिन के लिए रख दें। धूप में अगर पकाते हैं तो 10 से 12 दिन का समय लग जाएगा और जब आप देखेंगे कि इसका कलर चेंज हो गया है तो आप फिर उस ऑयल का यूज कर सकते हैं। और इस तरह से अगर आप बनाते हैं तो 10 मिनट में ही ऑयल बन करके तैयार हो जाएगा। और देख सकते हैं कलर आप ऑयल का धीरे धीरे चेंज हो गया है, बिल्कुल ब्लैक सा हो गया है। तो जो भी मेथी और कलौंजी का जो गुण है वो ऑयल में अच्छे से आ गया है और देख सकते हैं ऑयल का भी कलर बिल्कुल चेंज हो गया है।
तो ऑयल हमारा बहुत ही अच्छे से पक करके तैयार हो गया है। आपको कलर से ही पता चल रहा होगा, देख सकते हैं बिल्कुल झाग सा हो गया है और बिल्कुल ब्लैक सा हो गया है। तो हम गैस को ऑफ कर देते हैं और ये देखिए बहुत ही अच्छा हमारा ऑयल बन करके तैयार हो चुका है। इस ऑयल को ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने के बाद हम छन्नी लगा करके ऑयल को छान लेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने छलनी लगा करके ऑयल को छान लिया है और जो मेथी और कलौंजी बच गया है इसे बिल्कुल भी ना फेंकें। आप इसे पानी में डाल करके फुला लें और इसे पीस करके दही के साथ आप इसे अपने बालों में मास्क के तौर पे भी लगा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होता है। तो लीजिए फिर बहुत ही इफ़ेक्टिव ऑयल हमारा बन करके तैयार हो चुका है। इस ऑयल का फ्रेंड्स आप रेगुलर यूज करें, इसके चमत्कारिक फ़ायदों को देख करके आप दंग रह जाएंगे। आप इसका यूज करें और हमें रिजल्ट कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। आप इसे वीक में तीन बार लगाएं। आप चाहे तो नहाने से एक घंटा पहले भी इस ऑयल को लगा सकते हैं और एक घंटे बाद किसी हर्बल शैम्पू से अपने बालों को वॉश करें। हेल्दी खाना खाएं, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और mere channel पर नए हैं तो mere channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।